नमस्कार मित्रों, क्या आप जानते हैं वास्तुशास्त्र के अनुसार शौच करते समय किस दिशा में आपका मुंह होना चाहिए? यानी कि जो टॉयलेट की सीट आपके लेटरिन घर के अंदर लग रही है वो कौन सी दीवार पर लगे कि वास्तु अनुरूप शौच करते समय आपका सही दिशा में फेस हो सके। ये समस्या मुख्य रूप से सभी के साथ आती है और ऐसे सवालों का जवाब आसानी से प्राप्त होना मुश्किल होता है। तो आज हम जो पॉइंट क्लियर करने वाले हैं वो है शौचालय करते समय आपका मुंह कौन सी दिशा में होना चाहिए। सेकंड पॉइंट हम क्लियर करेंगे, अगर आप सिंगल टॉयलेट यानी कि मुख्य रूप से भारत के अंदर लोग सिंगल टॉयलेट बनाते हैं और अपना स्नान घर अलग बनाते हैं, बहुत से लोग अटैच लेटरिन बाथरूम बनाते हैं, तो हम आपको क्लियर करेंगे अगर सिंगल टॉयलेट है तो उसका वास्तु क्या होना चाहिए और अगर आपका स्नान घर और लेटरिन घर दोनों अटैच साथ में है तो उसका वास्तु क्या होना चाहिए। तीसरा पॉइंट हम क्लियर करेंगे कि टॉयलेट के अंदर वॉश बेसिन, गीजर और नहाने का नल कौन सी दीवार पर लगाना शुभ रहता है। चौथा पॉइंट हम क्लियर करेंगे कि वास्तुशास्त्र के जो महत्वपूर्ण टिप्स रहेंगे जो टॉयलेट से संबंधित कि आपके पानी की ढलान कैसे रहनी चाहिए, अगर आप उसके अंदर मिरर लगाते हैं तो लगाना चाहिए या नहीं लगाना चाहिए, अगर लगाना आपके लिए आवश्यक है तो कैसे लगाना चाहिए। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम आपको बताते हैं कि अगर आपका सिंगल टॉयलेट है यानी कि सिर्फ आप लेटरिन घर का निर्माण कर रहे हैं, नहाने का उसके अंदर कोई भी आपने पॉइंट नहीं छोड़ रखा है, तो आपको कैसे टॉयलेट बनाना है। तो देखिए ये आपका सिंगल टॉयलेट है, क्या है इसके अंदर हर टॉयलेट का जैसे आपके घर की दिशा होती है वैसे ही आप घर में कोई भी निर्माण करते हैं तो उसकी एक दिशा होती है, दीवारें होती है कि ये आपकी नॉर्थ यानी उत्तर की दीवार है, ये आपकी पूरब की दीवार है, ये आपकी साउथ यानी कि दक्षिण की दीवार है और ये आपकी पश्चिम की दीवार है। अब मान लीजिए आपका सिंगल टॉयलेट है, इसका मेन डोर हमने वास्तु अनुरूप ही रखा है इस स्थान पर, ठीक है। जैसे आप अंदर एंटर करें तो लेटरिन घर की जो आपको सीट लगानी है उसको लगाने के दो ऑप्शन रहते हैं आपके पास। कितने रहते हैं? दो ऑप्शन। कौन कौन सी दिशा रहती है? एक दिशा रहती है आपकी दक्षिण की दिशा और दूसरी दिशा रहती है उत्तर की दिशा। या तो आप दक्षिण की दीवार पर टॉयलेट की सीट लगा सकते हैं या आप उत्तर की दीवार पर टॉयलेट की सीट लगा सकते हैं। अगर सामान्य शब्दों में मैं आपको समझाऊं तो समझाने का अर्थ यह है कि लेटरिन करते समय आपका जो फेस रहेगा वो या तो उत्तर दिशा में होना चाहिए और या आपका दक्षिण दिशा में होना चाहिए। तो एकदम सामान्य रूप से मैंने आपको समझा दिया है कि टॉयलेट करते समय आपका फेस कौन सी दिशा में होना चाहिए। अब हम बात करते हैं अटैच लेटरिन बाथरूम की, जिसके अंदर आपका लेटरिन घर प्लस आपका स्नान घर दोनों रहते हैं। आज के समय में लोगों के पास काफ़ी कम जगह रहती है, इसलिए दोनों साथ में बनाना उनके लिए ज़्यादा उपयोगी होता है। वैसे वास्तु की दृष्टि के अंदर लेटिंग घर और आपका स्नान घर एक साथ नहीं होना चाहिए, क्योंकि जो लेटिंग घर होता है वो राहु का सूचक होता है और जो स्नान घर होता है वो चंद्र का सूचक होता है। लेकिन समस्या रहती है मुख्य रूप से आपके जगह की, कि जगह की आपकी कमी है तो कैसे बनाएं। तो देखिए इसका भी सॉल्यूशन है, हर चीज़ को अपने स्थान पर आप बनाइए और कुछ चीज़ों का ध्यान रखिए। अब मान लीजिए आपने अपने घर के अंदर अटैच लेट बाथ बनाया है, जो मुख्य रूप से आजकल सभी जगह बन रहा है। अटैच बा लेट बाथ के अंदर सेम आपकी चार दीवारें होंगी। इधर की दीवार आपकी कौन सी हुई, उत्तर की। ये दीवार आपकी हुई पूरब की, इधर वाली दीवार आपकी हुई दक्षिण की और ये दीवार हुई आपकी पश्चिम की। यहाँ पर आपने अपना मेन डोर दे दिया है, जो आपके लेटिंग घर के और स्नान घर के अंदर जाने का दरवाजा होगा, वो डोर आपने वास्तु अनुरूप लगाया है। अब आप जैसे अंदर प्रवेश करेंगे तो मुख्य रूप से देखिए, जब भी आप अपनी टॉयलेट सीट लगाएं तो ज़मीन के स्तर से थोड़ा सा उसको ऊपर उठा के लगाएं। जो ये आप लाइनिंग देख रहे हैं, इसका मतलब है कि आपकी जो टॉयलेट है, जो आपका लेटिंग घर बन रहा है, वो थोड़ा सा ऊपर उठा हुआ बन रहा है। ऊपर उठा के बनाने पर दो आपके इसमें बेनिफिट रहेंगे। एक तो जो आपका इंडियन अगर आप टॉयलेट बना रहे हैं तो उसके अंदर जब आप नहाएंगे तो पानी उस खड्डे में नहीं जाएगा और आपका septictank नहीं भरेगा, जो अनावश्यक रूप से पानी से भर जाता है तो वो नहीं भरेगा। सेकंड, इससे आपका वास्तु सही रहेगा कि आपका स्नान घर नीचे की तरफ होगा और टॉयलेट ऊपर की तरफ। आप चाहें तो दोनों के बीच में अगर एक पर्दा या एक ग्लास लगा देते हैं या वुड का कोई पार्टीशन लगा देते हैं तो भी वास्तु बहुत उचित रहता है। तो टॉयलेट सीट आपको यहाँ लगानी है। फेस किधर करना है? फेस आप या तो टॉयलेट सीट को दक्षिण की दीवार पर लगाएं और या अगर आप वेस्टर्न सीट लगा रहे हैं तो दक्षिण की दीवार पर लगाएं, उत्तर की दीवार पर। इंडियन सीट लगा रहे हैं तो भी आपका फेस या तो दक्षिण दिशा की तरफ होना चाहिए या उत्तर दिशा की तरफ। अब बात करते हैं कि आपका नल कौन सी दीवार पर होने चाहिए। देखिए, जब भी आप स्नान घर के अंदर नल लगाएं, झरना लगाएं या कुछ भी आप लगा रहे हैं जो पानी से संबंधित है, ठंडे पानी से, इस चीज़ का ध्यान रखें, तो आपको उत्तर की इस नॉर्थ की वाल पर लगाना है। कौन सी? नॉर्थ की वाल के ऊपर लगाना है। अब बात आती है गीजर की। गीजर क्या एलिमेंट होता है? गीजर के अंदर देखिए अग्नि उत्पन्न होती है और वो पानी को गर्म करता है। तो गीजर आपको हमेशा अपनी साउथ ईस्ट के कॉर्नर में लगाना है। कहाँ लगाना है? इस स्थान पर। आप इस मैप की सहायता से समझ सकते हैं। इस स्थान के ऊपर आपको अपना गर्म पानी करने वाला गीजर लगाना है। अब हम बात करते हैं कि आपके जो टॉयलेट के अंदर शीशा लगाना चाहिए या नहीं लगाना। देखिए, मुख्य रूप से वास्तु और शास्त्रों में विदित है कि कभी भी लेटरिन घर या स्नान घर के अंदर शीशा नहीं लगाना चाहिए, क्योंकि शीशा क्या होता है, वो किसी भी चीज़ को डबल दिखाता है, यानी कि दो गुना कर देता है।
नेगेटिव एनर्जी toilet के अंदर भरपूर रहती है, अगर वहाँ पर आप शीशा लगाते हैं तो वो नेगेटिव एनर्जी आपकी डबल हो जाती है। तो करें क्या, काफ़ी लोगों की ये समस्या रहती है, तो करें क्या, शीशा हमें बहुत ज़रूरी है। तो देखिए, शीशा आप दो जगह लगा सकते हैं, या तो आप उत्तर की नॉर्थ की वाल पर इस जगह लगाएं या आप अपनी पूरब की वाल पर इस जगह लगाएं। लेकिन इनको लगाने का एक नियम है, शीशे कभी भी खुले यानी कि एकदम सामने शीशे नहीं होने चाहिए। शीशे किसी अलमारी के अंदर बनाएं और जब आपकी ज़रूरत हो तो अलमारी खोलें और शीशा यूज करें और वापस अलमारी के अंदर रख दें। तो इस हिसाब से हो सकता है, या शीशे के आगे ही वार्डरोब बना दें ताकि शीशा आपको एकदम फ्रंट में नज़र ना आए। जब उपयोग करना हो तब आपका वार्डरोब आप खोलें और आप उपयोग करें और वापस वार्डरोब बंद कर दें। तो ये हुई आपके शीशे का वास्तु। अब हम देते हैं कुछ आपको Vastu tips. देखिए, जब भी आप लेटरिन बाथरूम बनाएं, ध्यान रखें आपके लेटरिन बाथरूम की जो सतह, जो आंगन होगा, जो फर्श होगा, उसकी ढलान हमेशा आपको रखनी है ईशान की तरफ या उत्तर की तरफ। किस तरफ रखनी है? ईशान। ईशान कौन सा होता है लेटरिन बाथरूम का? जो आपका नॉर्थ और ईस्ट की तरफ आपकी ढलान रहनी चाहिए या आपकी नॉर्थ की तरफ ढलान रहनी चाहिए, जो भी आपका वाटर जा रहा है। सेकंड चीज़, आपका जो toilet का जो वेस्टेज जा रहा है, हो सके तब तक उसको वेस्ट साइड में आप पाइप दे के निकालिए। वेस्ट से पाइप दे के आप किधर भी उसको मोड़ सकते हैं, लेकिन इसका वास्तु यही रहता है। तो आज हमने कोशिश की है कंप्लीट आपके क्वेश्चन, जो भी आपके कमेंट आते हैं उनको क्लियर करने की। वास्तु के साथ बने रहिए, छोटी-छोटी चीज़ों का आप ध्यान रखेंगे तो आपके घर में सुख समृद्धि हंड्रेड एंड हंड्रेड परसेंट आएगी। वास्तु अनुरूप ही अपना घर बनाइए। किसी भी अच्छे वास्तुशास्त्री से आप नक्शा बनवा सकते हैं, लेकिन अपने हिसाब से या अन्य किसी से भी आप नक्शा बनवाकर अपने लाखों रुपए बर्बाद ना करें। आपके बच्चों का और आपका भविष्य वास्तु पर टिका रहता है। एक छोटे से एक राशि के चक्कर में आप अपने घर का पूरा लाखों रुपए वेस्ट कर देते हैं और बिना वास्तु घर बना लेते हैं, जो आपको आर्थिक और शारीरिक नुकसान पहुंचाता है। तो कोशिश की है मैंने आपको हर चीज़ अच्छे से एक्सप्लेन करने की। आज के लिए इतना ही। अच्छा लगा तो अन्य लोगों में भी शेयर करें, चैनल से जुड़े रहिए और वास्तु अनुरूप अगर आप वर्क करवाना चाहते हैं तो व्हाट्सएप पर संपर्क करें। जय श्री कृष्णा, जय हिंद।